पेशिंस पेशिंस लोगों की बातों के उपर लोगों की धुतकारों के उपर सीवी रिजेक्ट होने के उपर और धक्के खाने के उपर और उन तनहाईयों के अंदर जहां लोग तेरे अंदर का वो जिन नहीं देख सके जब लोग तेरे अंदर का वो आतिश फिशा ना देख सके उन वक्तों का सबर जब तुझे वैसे ही मार्केटिंग में बुला लेंगे जब तु मशूर हो जाएगी और हो जाएगा उन वक्तों का सबर जब कोई नहीं जानता होगा यार ये वाकेटिंग फिशुचर का एक फिशुचर जा रहा है यहां से उन वक्तों का सबर जब लोग नहीं जानते होंगे आज इससे बात करने के लिए भी इसको ओए ओए करके बुलाते हैं कल इसके मारकेटिंग हेड को मेसेच करना पड़ेगा यार इनसे एक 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 लेक्चर देलवा दो वो सबर वो सबर के लोग उन कबरों में तुझे गिरा के आएंगे और ऐसी सबरों पे गोलिया मार के आएंगे कि तू हेडशॉट के बाद उठना सके इतना सबर तुझे चाहिए बेटा मुझे काहिल करेगा ना तो इस शेर का कोई जानवर भी नी तुझे सुनेगा और तू लोगों को काहिल करना चाहरा है कि मैं ये कर सकता हूँ बेटा अपने अमल से प्रूफ करता है आत्मी इतना सबर के मुझे को टेप लगा ले स्टॉब याबिंग फ्रॉम यूर माउथ और स्टार्ट परफॉर्मिंग टूर्ड्स यूर ग्रेट सकसेस इंजर्टी इतना सबर मारने दे इने खंजर तेरे चाहतियों पर मारने दे इनको खंजर अपने उपर पोई गम की बात नहीं है अब ये तो तारीख है इमामों की कि उन्हें सीनों और गर्दनों और उनकी गलों और गर्वानों के ओपर छुरे मारे गए हैं वो लीडरी क्या जो शुरुआत में डिसकवर हो जाए जब वो डिसकवर होता है ना अपनी वैलियूस का गला ना घूंटी कभी अपनी जात को चंट टकों के आगे बेचना दें कभी तेरे आइडिये को बाहर भी लगेगा फानेंस भी लगेगा लोग भी लगेंगे और टीम भी लगेगी सबर इतना सबर मगर सिर्फ सबर करके बैठना भी नहीं है यकीन भी रखी यकीन अमल प्रेडियूस कराता है यकीन पॉजिटिविटी निकालता है यकीन जो गाल पे थपड मारता है ना उसको स्माइल देता है कोई मस्दा नहीं सेर फिर मुलाकात होगी इंशालला आज हम आपसे मांगने आये कल मैं आपका ये स्कूल खरीदने आऊंगा इंशालला याद रखियेगा लेकिन आज मैं आपसे टाइम मांग रहा हूँ और आपके पास टाइम नहीं हमारे लिए कल आप हमारा वक्त मांगेंगे और कौम आपको डो करी कि इस टाइम पर गई यह हम आपको नहीं दे सकते हैं मैं इतनी बड़ी सल्तनाथ खड़ा करूँगा क्योंके मैं गहतमन भी हूँ जयूर माबाब की उलाद भी हूँ किसी बेहया का हूँ नहीं हूँ वो घमी नहीं होता बेटा विजन में अपना तो गमी नहीं होता कौम होती है लोग होते हैं लोग होते हैं और बजू होते हैं अपने साथ सरा दर्द होता है वो आशू होते हैं जो अंदर ही होते हैं और बंदा कहीं नहीं होता और अपने आपको काट के गोश्ट देना होता है कौम को पहले तो तू ही HR होगा, तू ही corporate marketing होगी, तू ही sales department होगा, तू ही सब कुछ तू, CEO भी तू, और पूरी company का वो जमादार भी तू, जिसने अपने इन कपड़ों से पोचे लगाने होगे, कोई नहीं होगा तेरे साथ, हार लमानी, आज तू पातेक फिलिप्स, रोलेक्स, रस आज अगर तू कुछ नहीं है, आज अगर तू कुछ नहीं है, मैं तुझे कहके चाता हूँ बेटा, इजब कर अपनी, एक दिन होगा, जो जो जमीन पे नहीं, तू कंदों पे एंट्रियां मारेगा यूनिवस्टियों के अंदर लोगों की, लेकिन धबरा नहीं, ये वर् खाब देखना, सबसे अजीम तरीन कुफर इस जमाने के अगर, कि मैं ये बनाना चाता हूँ, उसके बाद उस खाब को रिटेन करना, उस खाब को अपने आपको रोस ड्रिल डाउन करना, नेल डाउन करना, और फिर बनाते हैं, एक गाड़ी और आगे आपसे निकल जाएग जो लोग समझते हैं कि मैं बहुत हद तक तक तकलीव बरदाश्ट कर सकता हूँ, और आप देखेंगे वो गेड़े की तरह दिवार में सर मारते रहेंगे, हाला कि वो काम स्ट्टीजिकली किया जाता, तो कम रिसोर्ट जाय किये वे जल्दी हो सकता था, और कुछ लोग इत और वो कसद जो अमल ना बन सका, और वो अमल जो नतीजा ना ला सका, और वो नतीजा जो महास्बा ना करा सका, और वो महास्बा जो तौबा ना करा सका, ऐसे इल्म के बारे में तो अल्ला कुरान में कहता है, कमसल हिमारिन यह हमिल उस्फार यह गदें हैं जो उनने किताब मैं हारानी जिंदगी में भाईजान वो बनी नहीं सकता कुछ का और जो हार के सीखानी वो भी नहीं बन सकता कुछ और जो हार के उठाने उसे तो पहले कहें भाईजान ये आपका वीज़ा है वापस चले जाएं इस मुलक और इस वादी में आपका कोई लेना दिना नहीं ये तनहाईयों का गेम है या केलेपनों का गेम है शुकूक और शुभात और इस्तराव के ऐसे महल मिलेंगे आपको आप सोच नहीं सकते हैं लेकिन इस पूरी स्ट्रगल के अंदर जिन्दगी में अपने खाब में कुछ बनाने के लिए अपना आप मनवाने के लिए और अपना लुह मनवाने के लिए इनसान को सबसे पहले लोग बाहर कन्विंस कर रहे होते हैं बाज़ान सबसे पहली तरपियत अपनी होती है चालिस साल मेरे नभी को अल्ला ने ऐसा ग्राइंड किया है एसा ग्राइंड किया है कि लेकिन इतनी बड़ी तरीक कैसे खड़ी हो सकती थी जब तक के उस शक्स की उस इनसानी आट्रिब्यूट्स का वोज कमाल और जमाल का जहुरना होता कि जिसने उसने दुनिया में माइकल हाट के इस जमले को पूरा करना था कि अगर इनसान की कोई मेराज हो सकती है ना तो वो मुहम्मस साला में और वो कोई और नहीं हो सकता क्योंकि इसने हुमन पोटेंशल पे वो परफॉर्फॉर्मस दी है कंसिस्टिंसी, कॉंशिसनेस, सर्टिंटी, यकीन, सबर, इस्तिकलाल, पहम्मल, मुस्तिकल मिजाजी, दवाम और उसके बाद रुहानियत, स्पिरिच्वालिटी, तालुक बिल्ला, तस्किया, तालीम, हिकम के ऐसे बाप माने है इस नैचरल कपैसिटी और पोटेंशल पे, अज़ा है, ये ऐसी कोई मिसाल ने मिलती, ना पहले ना आखरी के अंदर इसलिए प्रॉफॉर्फॉर्फॉर्स लिए एक शक्स इतनी एक्चुलाइज लाइफ कैसे जी सकता है ये तब ही हो सकता है, जब हमें जजबात, महबत, गजब, दुख, दर्ड, उमीदें, ये फ्यूल्ड होते हैं, ये नाइटरोज होते हैं, जो कभी कभी दिये जा सकते हैं मगर इतना लंबा सफर है ये, इतना थका देने वाला सफर है ये, इतना तोर देने वाला सफर है ये, इसमें महद जजबातों के साथ नी खिला जा सकता, इसमें इनसान को असूल चाहिए, इसमें इनसान को अकीदा चाहिए, इसमें इनसान को नजरियाद चाहिए, तफक्र जाएए तफक्र फिशरा चाहिए तफक्र फिल्कौन चाहिए उसे वो फोच चाहिए जो उसके अंदर से self productivity create करती है यो कि this is an odd for me to do it मैं इस लिएंनी कर रहा क्योंके मैंने उसको गिराना है मैंने इसको नीचे लगाना है मैंने उसमें शौरत हासल करनी है मैंने अपने नफस को प्रूफ करना है विजन बनाया इसलिए जाता है कॉस इट इस दी ओट अब टाइम ये इसलिए करना हूँ क्योंकि ये होना चाहिए और ये इसलिए करना हूँ ये शायद अर्श के बाश्चाने मुझे चुना है इसके लिए मैं क्लेम नहीं करता लेट मी गिव इड़ ट्राइ तो तकबराना मिजाजों के साथ जहां नफस में हसद हो बुगद हो तकबर हो कीना हो ये छोटी सेल्फ सेंटेट इंट्रोस्पेक्टिव वैल्यूस के साथ इमामते और क्यादते नहीं होती भाज़न सफर बहुत अलंबा है आपको लोग चाहिए आपको रिसोर्स चाहिए आपको टीम चाहिए जो कम पैसे में आपके साथ काम करे अगर आपके मिजाज के अंदर आपकी परस्नलिटी के अंदर ये छोटे-छोटे मसाइल है आप दुश्मनों को दोस्त और दोस्तों को दुश्मन बनाएंगे आप रिसोर्स जाया करेंगे आप एहल की नाकदरी करेंगे आप merit को उठा के फेकेंगे और आप अपने हिर्द गिर्द वो लजना बनाएंगे जो खुशामत परस्तों की अगर आपने यही करना है तो भाई जान मैं आपको बता रहा हूँ जिंदगी की जंग में वो शक्स जो आपके मुकाबले में खड़ा होगा और अपनी वैल्यूस को प्रॉपर करके लाया होगा आप नहीं जीव सकते उससे अगर वो अल्ला लाएगा जंग में अपने साथ एक मशीन चलाने के लिए और वो नभी से सलम को भी लाएगा उस जंग के अंदर अपने साथ और वो बजर्गों के तजर्बे लाएगा अपने साथ वो माबाप की दुआएं लाएगा अपने साथ फील्ड के आइंस्टाइन की थियोरी लाएगा अपने साथ और दुनिया के अंदर कॉंटम्पलेशन लेकी आएगा उन वक्तों में जहा हम पाटियां कर रहे थे जहा हम लगे वे थे दुर्दर मस्तियों के अंदर अगर वो अपना टाइम मैनेजमेंट लाएगा अगर वो अपना रिसोर्स मैनेजमेंट लाएगा आप उससे नहीं जीज सकते उसके बाद भी अगर वो हार गया और अगर वो टैप अप करता है के वेल डेन ब्रदर इंशालला नेक्स टाइम पॉजिटिव कॉम्पेटिशन में तेरे साथ ही खड़ेंगे एसे पठे को आप नहीं हरा सकते जिस इंसान में छोटा पन हुआ उसकी नफस के अंदर शक्सियत के वो गलीज जरा सीम हुए कि मैं बरदाश नहीं कर सकता क्योंकर ये महाजर है ये पंजाबी है ये सिंधी है ये सराइकी है वो बरदाश नहीं कर सकता कि ये इलीड क्लास का ये मिडल क्लास का ये हाई क्लास का ये लोवर क्लास का वो बरदाश्ट नहीं कर सकता कि मैं मर्द हूँ ये और वो जेंडर बेस्ट डिस्क्रिमिनेशन रखता है और वो बरदाश्ट नहीं कर सकता कि ये लिबरल है ये मौलवी है ये फलान है ये मिड है ये एक रूजी है ये फलान है डिमकान आगर वो बरदाश्ट नी कर सकता इंसानों को वो टीम मैनज्मेंट नी कर सकता और खाबों को तक्मील करने के लिए बधा बाजु चाहिए होते हैं और लीडर होता ही वो है, विजन होता ही हुआ है जो अपने अंदर काइनात को इनकमपास कराता है वो magnetize कराता है कौन को अपने अंदर कि I am the man and I am standing here right now और वो Allah को भी convince करता है कि तू पूरी कहक्षा फला गुमा मेरे लिए यहाँ पर क्योंके मैं ख़ड़ा हूँ यहाँ यहाँ पर and as Allah says, Prophet ﷺ says I am the man and I am the man and I am standing here right now लेकिन तू दिल लावो जो हमसे जुड़ा तू इन्सानों की positivity के लिए field के अंदर उतर optimism, positivity, natural behavioral psychology, perceptional balance इन अलफास के साथ तुआ, तू हाथ रखेगा हम सोना कर देंगे और देख अगर यह चीज़ें नहीं हैं, सफर लंबा है सफर लंबा है अगर आप लोगों के हक मारना चाहते हैं सफर लंबा है अगर आप नफस की शौरत चाहते हैं सफर लंबा है अगर आप तारीफों के भूके हैं सफर लंबा है अगर आप पैसे दौलत के लिए कर रहे हैं सफर लंबा है अगर आप लोगों को जुगाने के लिए कर रहे हैं सफर लंबा हो जाएगा इस लोंग वॉक पहला सबक आज सीख के जाना बिटा ये बहुत लंबा सफर है सदियां हैं तनहाईयां हैं और यूसफ लिएसलाम की कैद है और सोचें वो जो एक उनका साथी था जब वो जाने लगा तो सूर यूसफ पढ़ियेगा उन्होंने क्या का बाई जाकर उसको बताना मेरे साथ एक औरत ने ज्याती की थी वो भूल गया तेरे भी आइडियो को सुनने के बाद लोग भूल जेंगे बटा कोई याद नी रखेगा कि पाकस्तान कराची के शेर में एक जीनियस था बलके प्लेजरिजरिजम के बाद मिलेंगे तुझे लोग तेरा आइडिया लेकर उसको रीने क्यूंकि उसके पास मशीनरी जाता है उसके पास मारकेटिंग हाउस बड़ा है उसके पास बज़ट बड़ा है तेरे पास आइडिया बड़ा है वो तो उससे उठाएंगे बेटा और खुद रेनुवेट करके ऐसी बड़ी कोक और पेपसी की इंड़स्ट्री खड़ी कर देंगे जीनियस वहीं मर जाएगा इन मगर मचो मैं तूने मगाम मनाने बड़ा अपना जिन्दगी में मौत के उस बिस्तर पे लेटते हुए इंसान को जो इत्मिनान होता है कि मैंने एक शेर की जिन्दगी जी मैं कायर की मौत नहीं मरा मैं लोगों के डिफाइंड डिफाइंड वैलियूस पे नहीं चला मैंने मुल्क को भी सर्फ किया मैंने दीन को भी सर्फ किया मैं कौम को भी सर्फ करके गया और फखर से मैं आज अपनी मौत को इंब्रेस करता हूँ तो अल्ला फरमाते हैं आला मिनुम आइमा, हम इन्सान को, जो सिर्फ इन्सान होता है, आइमा, आइमा इन अरबिक इस दजमा आफ एमाम, हम उसे इमाम बनाते हैं, लीडर बनाते हैं अपनी फील्ड में, सिगनिचर बनाते हैं, कि वो हात रखता है और वहाँ definitions लिखती जाती है इतना تजर्बा होता है कि वो जो बोलता है वो academics बन जाती ही उस time के उपर हम उस इंसान को जो कुछ भी नहीं था जो कही रोडो में, कही बसों में कही पीले स्कुलों में, कही टाटों पे पैठावा धक्के खा रहा था हम उसे इमाम मनाते हैं